चेशी क्रिष्ण विद्यार्जी मीत्रों, अबे आपड़ा पाठमा आगर वत्ता कच्छनी शेया तरिशू, और चेने आपडे पुझेडा देमा तरिवाई के कच्छनो प्रवास करिशू. बरबर कच्छनो आपड़े प्रवास करीशू एमा कच्छना रहला अलग-अलग गामनों दिशे थोड़ी खणी माहीते मेवेवेवशू अन्ने आ कच्छना जाने आपड़े कोते फरी रहियाची एवी अहुपती करीशू तो चालो सव साथे मणी अने कच फरवाच जाले हैं। मुँँ तो जाली दे इछू तमे बड़ मारी साथे आउसो बरबर छे चालो आपड़े कच्छ मां एंटरी लेए। कच्छ मां आपड़े आपया समने जैसी कर्ष्णा कच्छ की से आपड़ मां तमने लोगमें खूप बजमाचे आपसे। कच्छ जाने फरे देलाची एवी अनुपती थासे। कच्छ के एक यात्रान स्थोर्ट छे जेने आपने सुन्दर रेते समझी और एक एक स्थोर्ट हमें फरे देलाची। चालो एमाँ पैनों छे सामख्यानी। पैले तो में आपको कच्छ के बाल में बता दू कि कच्छ हमारी गुजरात का ही एक जिला है। जो बहुत ही छोटा है कि अपने में सबसे अलब अनुठा है। आपको बता है या नहीं है तो मुझे मालूम नहीं है कि आज से 20-22 साथ पे जब भुकम पाया तो कच्छ उसका के बिस्ता है। उस मज़े से कच्छ पूरा क्या पूरा आपकरे के घरसा हो गया ना, जमेंतों से हो गया ना। उस कच को आज पूरी दर्व से मरमनत करके जो भी स्थान में उसे पूरी दर्व से तेक से सवारा और कच आज लोग प्रियम इसे हुआ यह इस पाट से उन्हें पता चलेगा कच के जैसे रमन ये स्थावजें उसके बारे में हम पड़ाइगें पहला यह राग सामख्यादी यह इसका पहला प्रवेश्बार जैसे प्रियसे ते एसाए गाहों में जहांसे कच की शुरुवार कच की भूमी की शुरुवार बहती है दूसरा है रापर, रापर आको इतिहाश चरुपड रहे तो उसमें आता है कोला लिया, मिल मौहें जड़ों के इसको आको ऑक्सेस मिल रहे यह इसक्र में और आपको रापवर के बार के एक बात आता दो, कि रापवर के 14-12 साथ के लड़के भी ट्रॉक चबाते हैं, और वहाँ ऐसा है कि उन लोगों की उसी मुझे में साधी की हो जाती है। अब राप जलाते हैं, जब उस लड़के की मौत हो जाते हैं, तो वह दस साथ की लड़की को विद्वा का पूरा जीवन विद्वा करके बिताना करता है। तो इतने चोटे-चोटे लड़की हैं, वह अगर एक्षिनल में मर जाए। तो वह लड़की का पूरा जीवन हाँ, वह विद्वा के हुट में मना दी है। उसके बारे में अगर आप देखें, तो कच्चके ही माणवी और बुच्च ये दोनों बड़े सारे हैं, वहां पे शम्राय मांती हैं। जीना नहीं माँ में बच्च में बहुत हैं। उन सम्में वह साधनी हो जाती हैं, वह अपना पूरा जीवन बिता देती हैं। कितनी चोटी-चोटी लड़की आप आठी कंसा में पढ़ रहे हैं। तो आपके जैसी, आपकी जितने उपर की लड़की आएं, वह इसा जीवन बिता देती हैं। अब आएं। कान्विता, कान्विता कंच का बहुत ही बड़ा शहर माना जाता है। जैसे कि हमारे राजवकी के इपूदरेशने वाले सब राजवक को अपनी राज़रानी समनते हैं। वैसे ही parmotherci कच की राज़दानी प्ादम दावें, वहां पे, लोग, आस पास के लोग सब अपनी अपनी खरीती . या अपना सामान में या बेच्वेडियर भिनाते हैं और यहां पे जब पारत पाकिस्तान क्या दोनों का अंदर अंदर यूद चला और दोनों का पार्ट हुआ दोनों अलब होगें तब सिंधी लोग इस गांधी दाप में आते रहें और यहां पे इतने साले ऐसे ओध्योगी कातान हैं कि उसमें सब सिंधी ओध्योगी व्यवसाइदें लग रहें अब हम बोलें तो गांधी का पूरा सिंधियों का ना थे अब कंडला को आपको और ने सबने सुना है कि हमारा सबसे बड़ा कच्छ का बुझरात का बड़ा बंदल यह बंदल का आम है वह पेड़े था आज उस मंदल को पूरी तरह से इतना सबारा है कि कच्छ में कंडला के देखने राया स्थर बंदल रहा है इसके आगे आए तो बद्रेश्वर्ट बद्रेश्वर्ट कच्छ में ज्यादा तर श्वामिराया और जैन लोगों का मौत बदिकाए दे रहा है जैन लोगों में अगर आप देखें तो जिनादयों का बहुत ही मौत होता है और संगे मार्ण के ये सब जिनादय है कितने साथे दोसों डैसों जिनादय नहीं के दिकाए दे रहे और सब जिनादयों की अपनी एक खुबी है इन जिनादयों की दुनिया तो हम बद्रेश्वा को जिनादयों की दुनिया की के सकते है अब आप लोग यह भी समझें कि ये पुरा जो कच्छे इसको आधाईया की मुमें है पर इन सब में कुछका कुछ ऐसा है कि आप ऐसा कर सकते हैं कि हमारे दियास में कच्छका बहुत ही मौत हो है अब आगे हम दूसरे वीडियो में मिलेगे तब तक आप लोगों को इन में से किसी एप के बारे में दस बात केंगे दस बात के आप लिटने हैं किसी एप के बारे में दस बात के आप अपनी तरब से चूल के लेख सकते हैं अब दूसरे जो यहां के महत्वप्वन स्थानी उसके बाले में आगे दूसरे वीडियो में मिलेगे और उससी पड़ाय करेगे नहीं उसमें घुम्बेगे तब तर जेशी कृष्णा